Jharkhand में पहले चरण का चुनाव आज तीन बजे संपन्न हो गया। तेरह विधानसभा सीटों पर एक सौ नवासी प्रत्याशियों का भाग्य इवीएम में कैद हो गया। ये सभी तेरह विधानसभा सीट अति नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में थे। शांतिपूर्ण मतदान हुआ है। मतदान के बाद प्रतिशत जो है वो बासठ दशमलव आठ सात रहा। जहां वोटिंग के बाद इवीएम रखा हुआ है, वहां पर सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया है हमारे संवाददाता ब्रजेश राय ने।
कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच Jharkhand में पहले चरण का मतदान संपन्न हुआ। नक्सल प्रभावित तेरह विधानसभा क्षेत्र में ये चुनाव था और चुनाव आयोग के लिए भी बड़ी चुनौती थी। इसके साथ ही जिला प्रशासन और पुलिस के जवानों के लिए भी बड़ी चुनौती थी। लेकिन जिस तरीके से अगर बात की जाए तो पलामू बिशुनपुर में एक पुलिया को उड़ाते हुए नक्सलियों ने धमक देने की जरूर कोशिश की, उसके बावजूद कहीं से भी नक्सली वारदात की कोई घटना नहीं हुई। हाँ, CONGRESS के प्रत्याशी केएन त्रिपाठी जरूर अपना पिस्टल लहराते हुए एक बूथ पर नजर आए, लेकिन यहाँ पर कई पुलिस के जवान हैं और चतरा में मैं हूं। आपसे जानना चाहूंगा कि मतदान अब संपन्न हो गया, कैसा महसूस कर रहे हैं?
बहुत अच्छा सर, बहुत अच्छा।
कैसी रही सुरक्षा व्यवस्था?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
आप लोगों ने पूरी तरह से मुस्तैदी के साथ अपनी ड्यूटी दी।
जी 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 जी।
ये सुरक्षा बल के जवान हैं और लगे हुए अपनी ड्यूटी में। इन्होंने साफ तौर पर कहा कि बहुत अच्छे तरीके से। ये बताइए कि कैसा रहा पूरा अनुभव, कैसा रहा पूरे सुबह सात बजे से लेके तीन बजे तक?
बहुत अच्छा रहा सर। अब बहुत अच्छा भी लगा ड्यूटी हम लोग अच्छा अच्छा मन से भी काम किए हम लोग यहाँ पर। अच्छे तन मन से भी है। अच्छा लगा हमको।
चलिए, बहुत अच्छा लगा। आप लोग, आपसे जानना चाहूंगा, क्या आ, इस ड्यूटी के दौरान क्या कुछ परेशानी भी आपको महसूस हुई?
ना, कोई परेशानी नहीं।
कोई परेशानी नहीं हुई। ये हमारे जवान और इन्हीं की बदौलत हम सुरक्षित रहते हैं। मतदान एक महापर्व माना जाता है लोकतंत्र का। लोकतंत्र के महापर्व का पहला चरण Jharkhand में संपन्न हुआ और हम भी निवेदन करेंगे, अपील करेंगे पूरे Jharkhand वासियों से कि अभी चार चरण का चुनाव बचा हुआ है, आप जरूर घरों से निकल कर आएं और अपना वोट कास्ट जरूर करें। कैमरा पर्सन सुरेंद्र प्रसाद के साथ Brajesh Rai, R9 TV Chatra.